कैसे हैं आप सभी लोग वेलकम बाक तो दे वीडियो एंड काइस आज हम लोग खेल रहे है चौप के साथ पावरवाश सिम्यूलेरर तो चौप कैसा है ब्रो फॉट बाई तको तको इता रहो भाई पहले इता रहो कोड़ा में आओ बाई यह ट्रेन गंद कैसे होगे फॉट लोग इस घटिया मैली एकदम वाहियाद ट्रेन को साफ करेंगे और बदले में कुछ चुरूपय ले लेंगे ठीक है तो गाईज आओ चलो जल्दी से फड़ा फड़ा इस ट्रेन को साफ करते हैं यह देखो भाई यहाँ पर मिस्टर चौप ने थोड़ा मोड़ा साफ आप लोग देख सकते हो भाई अपन लोग कितनी भी जोर से पानी मारे जो जंक लगी है न लुए के उपर वह बाई एकदम जिद्धी है ठीक है उसको साफ करने के लिए हम लोगों यहाँ पर स्पेशल लिक्विड भी खरीदे वे इन फाक्ट जो वाशर हम लोग उसकर रह नहीं भाई जो हम लोग कर सकते सिवाए वेट करने के तो अभी सामने वाला एरिया हम लोगों ने काफी अच्छी तरह से क्लीन कर दिया है अब बचा भी है तो यहाँ पर बारीक तरीके से गंदगी निकालना देखो भाई इस गेम के अंदर लिटरली डीटेलिक बहुत आपको उसको निकाल देना है भाई स्टार्टिंग में नहीं तो बाद में जा कि इतना परिशान हो जाओगे तुम बोलोगे भाई कहां गंदगी है मेरे को दिखी नहीं रही है अपने रिजल्ट से काफी खुश हूँ गाई अभी गाड़ी जो है अटलिस जो ड्राइवर क आप लोग यहां पर एक्सेल है पूरा और हम लोगों का शाफ्ट है वील्स है तो अपर लोग इसको भी साफ करेंगा ओड़ी भाई कितनी गंदिगी इदर दिखा आप लोगों ने भाई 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 इसको साफ करने में तो चौप अपर लोग बूडे हो जाएगे य भाई लगता है बार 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 प्रेशर अपलाई करते रहना पड़ेगा ओ भाई गेम चिपा गया ओके थोड़ा नेटवर्क एरर हो रहा है काईज इसलिए यहां पर हम लोग को कहीं कहीं पर लाग देखने को मिल सकते है तो उसको इग्नोर करना एंड यह द यह गंदगी पहुच जाती है लेकिन हमारा पानी नहीं पहुच पारा को बात दी गाईज अपर लोग का फ्रॉस्टी भाई है ना तुम टेंशन काया लेते हो भाई अपर लोग करेंगे ने कंप्लीट यह जो पतली सी रॉड देख रहो तुम इसको भी साफ करना भाई ओ हां काफी क्लीन कर दिया गाईज वैसे इसने यह भी हम लोग के जैसे एक दम फास्ट काम कर रहा है गाईज कोई भी यहां पर समय की बरबादी नहीं की जारी है और भाई इधर देख लो तुम जरा भाई यह चलने का एरिया बनाया जाता है लेकिन इधर भी इतनी गंदगी है हम लोग यहां पर ज्यादा बात चीतने करते सीधा स्प्रेइंग पर ध्यान देते हैं यही पर से धुआ हुआ निकलता है न यह थोड़ी पुरानी जमाने वाली ट्रेन है इसको आप लोग लोको मोटिव बुलाते थे शायद लेकिन आप लोग देख सकते हो भ भाई नीचे में भी एकदम गंदगी है यहां तो कपड़ा मारके पता है इस गेम के अंदर पोचा मारने का ओप्शन देना चीए गाइस कपड़ा फसा के जो गंदगी साफ करेंगे अपर लोग तुम याद रखोगे भाई इसलिए बोलता है इस गेम को इंडियन मनाओ यह अमेरिकन वाले भाई इसकी टैट इस देखो पिछकारी मारते रहते दिन बर पिछकारी से कुछ होगा गाईज होली चल रही है यहां पर बाई होली में यार उनों टावल भिंगा के चौप को मारता था भाई यहां तो फिर भी सास्टफाई चल रही है और राइट लगता ह लोको इतने पापड बेलने पड़ेंगे इतने पापड बेलने पड़ेंगे कि तुमने सोचा नहीं होगा और यह देखो यहां का हम लोगों ने most of the area clean कर दिया ओर राइट तो अब I guess उपर की गंदी की बच्ची वी है चल इधर भी थोड़ा सा मार देता है spray paint I mean spray wash जो भी इतने साल हो गए इसको यहां पड़े वे लेकिन थोड़ा सा भी नहीं किया है मलब सिफ जो गंदगी है वो उपर से बैट गई है यह लोग फिजिक्स में लगता है ध्यान नहीं देते गाईज अगर इतने दिनों से इतनी गंदगी जमेगी किसी चीज की उपर तो भाई of course यहां पे जो पेंट ना वो भी या तुम्हारों पुरा खराब हो जाएगा लेकिन अपने को भाई पेंटिंग नहीं करनी है मैं चाहता हूं जो भी बंदी इस गेम को बना रहे ना भाई पेंट करने का भी ऑप्शन लाओ ठीक है अपने लोग पेंट भी करना चाहते है इत हम लिटरिली मजदूरी कर रहे है तुमारे लिए बताओ दूसरों के घरो में जाके उनकी ट्रेने साफ करनी पड़ती है अरे वही बोल रहा हूं भाई तू इतना सीरियस क्यों हो जाता है बातों को लेके आल राइट गाइस देख रहे हो अब जाके थोड़ा आया स्वाध स्वात तो नहीं आएगा गंदीगी बहुत जादा है लेकि मारा कहने का मतलब यह था कि ट्रेन की जो वैल्यू है वो थोड़ी सही दिखाई दे रही है और एक सिकेंड डोस्तो बस एक सिकेंड में चेक कर रहा हूं यहापर क्या अपर लोग को तो आसा music off करना पड़ेगा बह पका 1980s की ट्रेन है भाई इतने पुराने जमाना में पैदा भी नहीं हो था जब ऐसे ट्रेन है चलती थी भाई मानना पड़ेगा यार पहले की टेकनोलोजी क्या लगती थी भाई है ना चौप लेकर यह कोईले से चलती थी आज कल कोई भी ट्रेन कोईले से नहीं चलती है उल्टा कोईला लेकर जाते है भाई सारे ट्रेन है अरे भाई तुम कहा यार पुरानी जमानों की ट्रेन के तुम दिवाने नहीं हो लगता चुड़ा हटा कोई बात निकाई अपर लोग भाई यहाँ पर टॉइस से बहुत खिला करते थे बच्पन में ऐसी टाइप की ट्र भले हो लेकिन आदमी यहाँ पर हार नहीं माने का गाई और हम लोग यहाँ पर आ चुके अपना पोचा ओचे का समाल लेकर आ गये भाई दिखरो इस साइड और भाई कितना इधर से भी और गंदा है यह यार इधर तो थोड़ा छोड़ देते थोड़ा चोड़ देते इसको हटाओ भाई देखते ही यह यह सफाई किये तुने यह सफाई मैं यह कैसे क्या कर रहे है तुट भाई उपर का काम अभी नहीं शुरू किया है बाद में करने का सोचा था लेकिन आप पहले उपर चाड़ के बैठ गर अरे यार अपना छोड़ो इसी का मदद कर देता मुना तु भाने मार ले इस वार जितनी पेमेंट आएगी न आदे पैसे मैं अपने लिए रख लूँगा क्योंकि तुरे तो कुछ कामी नहीं किया है यह तो कुछ सारा गाम अपने हो करना पड़ रहा है यह गलत बात है बैर को मैं पैसा मिला चाहिए और यह तुम ट्रेन डाला उपर वाला एरिया भी अब देख रहो बस यह जो बारीकी से कोने की गंदगी होते है इसको निकालना है और यह देखो ओह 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 दिल खुस हो गया भाई सहाब और यहां पर मार दिया इधर थोड़ा सा जंग बचा इसको भी हटायते और कब होगा यह वाला पोर्श कोई करना पड़ता है अब यह रुका बहुत बुली कर रहा था तो है इधर आ गया बाई साफ सफाइग करने और अपल लोग अपना यह उन्हों चक्के वाला काम कंपलीट करेंगे दोस्तों इसको देखके मेरे सर घूम रहे हैं इसको करेंगे कैसे बाई यह सही में बहुत बड़ा ट्रेड नहीं बना दिया इन लोगों ने और सोचो इसमें तो सिफ यार एक इंजन और एक बॉगी है अगर भाई इसके अंदर जाधा चीज़ों होती मतलब लेट से दस इंजन एक इंजन और दस बॉगी होती तो सोचो भाई चौप तो भाई तो मिशन नहीं लेवर ऊंके चलो इसको साथ लेकर चलते मेरे को पता होता है मैं मेंनत वहला का रहा है भाई लेके अब पर ड़ह लेगा है और नहीं जेंटलमेन भाई ये देड़ घंटे निकल गए मैं मजाग नहीं कर रहो गाईज 1.5 आवर्स ठीक है मतलब टोटल पता नहीं कितने मिनट होते वो लेकिन हां 100 मिनट्स लगबग लग गए गाईज लेकिन फाइनली तुम्हारे फ्रॉस्ट भाई ने 100% क्लीन कर दिया और क्या क्यासा आपको लगा यार लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बताओ कॉमेंट में बताना मेरे को ट्रेन ओपी लग रही है कि नहीं बड़ा मेहनत किया यह तो भाई टाइम लाप्स देखो तुम जरा एक बार यहाँ पर ओमाई गॉड ओमाई गॉड यह देख रहो तुम यह देख रोस्ती